हेलो फ्रेंड्स, कल आपका देखो IIT JAM का एग्ज़ाम है, ठीक है, IIT JAM 2023। तो आज देखो छः बजने वाला है, पौने छः हो गया है करीब। तो I felt कि आज एक दिन पहले थोड़ा बहुत जो भी एडवाइस है एक टीचर की तरफ से या लास्ट मिनट टिप्स है वो आपको दिया जाए। काफ़ी थोड़ा टेंशन में होंगे लोग, कई लोग, तो उनका टेंशन थोड़ा कम किया जाए, ठीक है, समहाउ। और आपको मतलब एक राइट, क्या राइट अप्रोच होना चाहिए एग्ज़ाम में, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में, ठीक है। एक दिन पहले ये ज़रूरी होता है, ठीक है। तो देखिए, मैं तो let me introduce myself. I am Vishal Devarsi and I have been teaching physics for last twenty years और मैथमेटिक्स भी पढ़ाता हूँ मैं, और 2005 से ही IIT JAM के लिए बच्चों को गाइड कर रहा हूँ मैं। और मैंने कई बार देखो IIT JAM के टॉपर्स दिए हैं, लाइक 2009 में Aditi Vijayan was my student, she topped IIT JAM exam in 2009। उसका 300 में देखो दो सौ टू एट्टी वन नहीं two forty one, two forty one marks थे, दो सौ इकतालीस नंबर थे। इन टू थाउजेंड फिफ्टीन और sixteen there was one guy Bhuvanesh, he topped IIT JAM physics, उसका 82 मार्क्स था करीब 100 में, ठीक है, 2015 का शायद स्टूडेंट था, उसका फर्स्ट सेकंड दोनों रैंक ही हमारे यहाँ से थे। तो मतलब लास्ट मिनट थोड़ा सा डिस्कशन करना ज़रूरी होता है बच्चों से कि क्या आपका अप्रोच होना चाहिए, किस टाइप से आप अटेम्प्ट करें पेपर को, ठीक है। पहले तो आज के दिन का बताते हैं, आज का दिन क्या करना है। आज का दिन कोई भी नया टॉपिक नहीं पढ़ना है, जितना तैयारी होना था आपका हो गया, जो भी तैयारी आपको करना था द प्रिपरेशन इज ओवर, ठीक है। अब अभी कुछ करके आप कुछ भी मार्क्स में कोई वृद्धि नहीं कर पाएंगे, उल्टा नया टॉपिक शुरू करेंगे कुछ समझ में नहीं आएगा, टेंशन हो जाएगा और चार पांच मार्क्स का कम करके आएंगे। तो don't see any new topic, even जो टॉपिक कर लिए हैं उसको भी देखने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लास्ट मिनट का पढ़ाई, इवन लास्ट के एक दो दिन का पढ़ाई एग्जाम में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं उसका रहता है। आपको लगेगा कि कंट्रीब्यूट कर, लेकिन नहीं होता है, क्योंकि आप पहली बार एग्जाम दे रहे हो, दूसरी बार दे रहे होगे, ठीक है। हम तो कई सालों से एग्जाम का ही तैयारी करवा रहे हैं, तो लास्ट एक या दो दिन का पढ़ाई बिल्कुल भी कंट्रीब्यूट नहीं करेगा, ठीक है। भूल जाइए कि आज जो पढ़ेंगे वो कोई काम आएगा कल। और कई बार आपको ये भी लगेगा कि अरे यार ये छूट गया, वो छूट गया। तो एक चीज़ आपको बता दूं कि आदमी हमेशा ही ये याद रखता है कि क्या छूटा है, मतलब ये छूट गया, वो छूट गया, वो सब दिमाग में रहेगा। क्या आपने किया है वो दिमाग में नहीं रहेगा। क्या आपने किया है वो आप कभी रिमेंबर नहीं करेंगे, अरे ये भी कर लिए, ये भी कर लिए, ये भी कर लिए, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि जो जो आपसे आपका टॉपिक छूटा है उसी से क्वेश्चन सब आ जाएगा। इतने भी अनलकी कोई बंदा नहीं होता है कि जो जो छोड़ा सारा क्वेश्चन उसी से आ गया, नहीं, ऐसा नहीं है। अगर दस टॉपिक छोड़े हैं तो एक दो टॉपिक से क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। लेकिन मतलब ऐसा नहीं है कि दस चैप्टर छोड़ दिए अलग अलग टॉपिक के तो दसों से ही क्वेश्चन आ गया, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। ये स्टैटिस्टिक्स है। तो जो छूट गया उसका ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। जो किए हैं, ध्यान ये रहे कि जो किए हैं उसमें से क्वेश्चन जो आता है वो आप कर पाए, ये इंपॉर्टेंट है। और उसके लिए ज़रूरी है कि आप राइट फ्रेम ऑफ माइंड में हो, कूल एंड काम दिमाग रखें, ठीक है। क्योंकि आप टेंशन लेंगे तो जहां आप साठ नंबर का करने वाले हैं वहां वो पचास नंबर करेंगे। किसी भी तरह से वो स्ट्रेस आपको हेल्प नहीं करेगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, नहीं होएगा, ठीक है, नहीं होएगा तो कोई और एग्जाम देगा बंदा। अगले महीने जेस्ट का एग्ज़ाम है, फिर जेएनयू का एग्ज़ाम है, ठीक है। तो टेंशन लेने से तो जो होने का चांस है वो भी नहीं हो, ख़त्म हो जाएगा। मतलब टेंशन लेने से अगर मान लो कि होने का चांस फोर्टी परसेंट है तो वो भी दस परसेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस डर से बाहर निकलिए कि यार क्या होगा, नहीं होगा, खराब रैंक आएगा, ये मत सोचिए। ये भी मत सोचिए कि आपसे कौन कौन क्या एक्सपेक्टेशन लेके बैठा हुआ है, कि ये सब आपको जो है एग्ज़ाम में दिक्कत करेगा। ज़्यादा टेंशन लेंगे, स्ट्रेस लेंगे, क्या होगा वो मत सोचिए। बस अपना आपको बेस्ट देना है। और बेस्ट देने के लिए ज़रूरी है कि अगर आप सिक्सटी परसेंट सिलेबस कवर किए हैं, मतलब सौ में साठ नंबर का तैयारी आपका है, तो उस साठ नंबर में से पचास नंबर आप स्कोर कर लें, ठीक है। ये कंपटीशन है, ये बोर्ड का एग्जाम नहीं है कि सौ में सौ नंबर लाना है, ठीक है। हम लोग को अगर पचास, पचपन, साठ नंबर भी आ जाता है तो बढ़िया कॉलेज आपको मिल जाएगा। तो जितना आप तैयारी किए हैं उसमें से मैक्सिमम आप आउटपुट दे दें, वो इम्पोर्टेंट है। एवरेज मैं देखता हूँ कि आदमी का ना एग्जाम में दिमाग जो है वो बीस या तीस परसेंट अंडर परफॉर्म करता है, उसको रिड्यूस करना है। मतलब आपका जो माइंड का जो इफिशियंसी है, जो दिमाग सोचने का क्षमता है, वो हंड्रेड परसेंट पर रहे, हंड्रेड परसेंट में कम से कम नाइन्टी परसेंट पर रहे, ये ना हो कि फिफ्टी परसेंट पर रहे कि भाई हमको साठ नंबर का आता था और तीस नंबर का सही करके आया, वो बड़ा अनफॉर्चुनेट हुआ। और उसके लिए ही आज का डिस्कशन है, वही चीज़ मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ कि आप जितना जानते हैं उसके अकॉर्डिंग परफॉर्म करके आ जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं।
अब कोई तीस परसेंट तैयारी किया है तो वो तो खैर होप भी नहीं करेगा कि उसका होगा, ठीक है। तीस परसेंट सिलेबस तैयार करके तो नहीं होगा, ये तो देखो कोई ऐसा आपको खुश करने के लिए डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो तैयारी तो होगा उसी का जो पचास साठ परसेंट सिलेबस तैयारी करके गया है, उसमें से वो कितना आउटपुट दे देता है। तो उसके लिए कूल एंड काम माइंड रखना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए पढ़ाई मत कीजिए अब, ठीक है। थोड़ा बहुत ऐसे ही फार्मूले वगैरह देखना है तो देख लीजिए, ठीक है। ये भी नहीं है कि मूवी देखिए, मूवी देखेंगे तो और टेंशन हो जाएगा कि यार कल एग्जाम में मूवी देख लिया आज, वो भी नहीं करना है। कई लोग बोलते हैं कि मूवी मूवी नहीं देखना है, अरे थोड़ा सा ऐसे ही हल्का फुल्का पलट लो किताब, फार्मूले देख लो, ठीक है। ज़्यादा स्ट्रेस लेके नहीं, कोई टारगेट लेके नहीं कि ये सब देख लेना है हमको, वो भी टारगेट नहीं, हल्का फुल्का देख लो, ठीक है। नया चीज़ तो बिल्कुल मत देखो, उससे टेंशन हो जाएगा, नहीं बनेगा तो, ठीक है। थोड़ा बहुत इवनिंग में वॉक कर सकते हैं, ठीक है। और लाइट खाना खाइए, लाइट खाना खाइए, कम खाइए, तो ये नहीं कि पेट भर लिए पूरा आज कल अनपच हो गया, वो नहीं, ठीक है। और रात में थोड़ा टाइमली सो जाओ, टाइमली सो जाओ ताकि नींद पूरा हो आपका, ठीक है। जिनके सेंटर दूर है घर से, वो कोशिश कीजिए या तो अर्ली मॉर्निंग निकलिए या आज ही वहीं जाके कहीं रूम ले लीजिए, वहीं रहिए, ठीक है। और ये भी नहीं कि मतलब रूम कहीं ले लिया खूब मच्छर रात में काट रहा है, वो भी नहीं करना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ का ध्यान रखना है। सेंटर पे जल्दी से जल्दी पहुंच जाना है, जल्दी से जल्दी पहुंच जाना है। एक चीज़ और, ये जो ऑनलाइन कैलकुलेटर जो यूज करना होता है ऑनलाइन, वहाँ पे ना on screen computer, on screen calculator होता है, थोड़ा उसको सीख लीजिए, ऑन स्क्रीन कैलकुलेटर कैसे चलाते हैं। कोई सैम्पल पेपर होगा या यूट्यूब वगैरह पे वीडियो होगा या कहीं होगा, तो उससे देख लो कि ऑन स्क्रीन कैलकुलेटर का थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लो, वहीं वहाँ जाके फंस ना जाए। जैसे देखो हम कैलकुलेटर हम कम यूज करते हैं तो पता नहीं आज वीडियो बनाया था लॉन और लॉग अलग अलग बटन होता है, हम देखे आज, ठीक है। तो वो सब चीज़ है, वो सब चीज़ आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो और क्या, सेंटर पे किताब लेके जाने की ज़रूरत नहीं है, सेंटर पे कोई किताब लेके जाने की ज़रूरत नहीं है। एडमिट कार्ड देख लेना है, श्योर एडमिट कार्ड रख लेना है, पेन पेपर रख, पेन रख लेना, पेपर ज़रूरत नहीं है। वो सब चीज़ देख लीजिए, आज ही देख लीजिए, कल सुबह का नहीं, ठीक है। अच्छा, अब रहा बात कल का एग्ज़ाम, जब आप के लिए बैठेंगे तब माइंड बिल्कुल कूल एंड काम रखना है, ठीक है। हो सकता है पहला क्वेश्चन डिफिकल्ट हो, ठीक है। एक अच्छा एग्जामिनर देखो क्या करता है, आपके साथ ट्रिक प्ले करता है। पहला दूसरा क्वेश्चन हो सकता है पेपर का डिफिकल्ट हो, या हो सकता है कि आपको ना आए, तो पैनिक नहीं होना है, पैनिक नहीं होना है। फर्स्ट सेकंड क्वेश्चन, शुरू के क्वेश्चन पेपर का स्टैंडर्ड डिटरमाइन नहीं करता है। हो सकता है पहला क्वेश्चन टफ हो, आपसे नहीं बने, तो उसमें पैनिक नहीं होना है बिल्कुल, ठीक है। पेपर को एकदम से वैसे मत करिए कि one two three four five six seven करते जा रहे हैं, वैसे नहीं। जो जो टॉपिक आपको आता है, जो आपका अच्छा प्रिपेयर्ड है, पहले उसके टॉपिक उसके क्वेश्चन करिए, पहले आप उसके क्वेश्चन करिए। जैसे मान लो मैकेनिक्स प्रिपेयर्ड है या थर्मल प्रिपेयर्ड है तो पहले थर्मल के क्वेश्चन करो, ठीक है। जो जो टॉपिक आते हैं पहले वो करिए। शुरू का एक से डेढ़ घंटा, शुरू का एक से डेढ़ घंटा आपको स्टक नहीं होना है, ये ध्यान रहे। किसी क्वेश्चन में स्टक नहीं होना, फंसना नहीं है। जो क्वेश्चन लगे कि नहीं हो रहा है उसको स्किप कर जाओ। शुरू का एक डेढ़ घंटा आपको बिल्कुल भी स्टक नहीं होना है और कोशिश ये करना है कि शुरू के डेढ़ घंटे में कम से कम 30, 35, 40 नंबर का क्वेश्चन आप कर लें। इतना तो जरूर है कि आप अगर प्रिपेयर किए होंगे तो 40 नंबर क्वेश्चन आपको पेपर में जरूर आता हुआ दिखेगा, जो कि देखते ही आप कर लेंगे। तो कोशिश करना है कि शुरू के डेढ़ घंटे में, एक से डेढ़ घंटे में 40-50 नंबर का क्वेश्चन जो आपका आता है वो कर लें, ठीक है। कहीं स्टक मत होइए, दिमाग मत लगाइए अननेसेसरी, जो क्वेश्चन नहीं कभी देखे हैं उसको अटेम्प्ट मत कीजिए शुरू के डेढ़ घंटे में, ठीक है। उसके बाद जो वन आवर है, जो क्वेश्चन हो सकता है, पहले तो डेढ़ घंटे में जो जो हुआ वो कर लिया हमने चालीस नंबर का, ठीक है। चालीस से पैंतालीस नंबर का पेपर जो भी आता है आपको वो पहले कर लिया, स्टक नहीं होना, फंसना नहीं है। फंस जाएंगे तो दो चीज़ होगी, तो टाइम जाएगा और दूसरा आपका मेंटल बैलेंस जो है, मतलब जो लाइन एंड लेंथ है वो खराब हो जाएगा, उसे आगे के क्वेश्चन में फ़र्क पड़ेगा। क्योंकि किसी क्वेश्चन में आप बहुत ज़्यादा टाइम दे दोगे ना, चार पाँच दस मिनट टाइम दे दिया और नहीं हुआ, तो एक तो वो क्वेश्चन नहीं होगा, टाइम जाएगा, और जो नहीं हुआ उसका हैंगओवर आगे रहेगा, बार बार मन करेगा फिर से थोड़ा देखते हैं यार हो जाए, ठीक है। दूसरा चीज़, कभी भी क्वेश्चन को ईगो पर नहीं लेना है। अगर कोई क्वेश्चन बहुत अच्छा, कोई कोई टॉपिक आपने बहुत अच्छा प्रिपेयर किया, जैसे मान लो मैकेनिक्स हमने बहुत अच्छा प्रिपेयर किया, तो हो सकता है कि बहुत अच्छा प्रिपेयर करने के बाद भी एक आध क्वेश्चन उसमें ना बने, तो उसको ईगो पर नहीं, अरे यार हम तो बहुत अच्छा प्रिपेयर करके आए, हम तो मैकेनिक्स का तोपची आदमी है, वो नहीं करना है, ठीक है। मतलब पेपर में कोई भी टॉपिक से डिफिकल्ट क्वेश्चन हो सकता है, जो हो सकता है वहाँ ना बने, तो उसको मतलब पेपर सेटर को रिस्पेक्ट पे कीजिए, उसको छोड़ दीजिए, pay due respect to the question setter, क्योंकि वो अगर बहुत हार्ड सवाल दिया है तो ये मान के दिया है कि तुम नहीं कर पाओगे, तुम नहीं करके उसको रिस्पेक्ट दीजिए और आगे बढ़ जाइए। ईगो पर लेने का ज़रूरत नहीं है, अननेसेसरी, कोई लड़ाई नहीं हो रहा है, ठीक है। बहुत नहीं समझ में आ रहा तो आगे बढ़ जाओ, बेशक वो टॉपिक बहुत अच्छे से प्रिपेयर किया आपने, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, don't take any question the ego, ठीक है। और शुरू में स्टिक नहीं करना है। फिर एक बार डेढ़ घंटे में आपने तीस चालीस नंबर का क्वेश्चन कर लिया, उसके अगले एक घंटे वो क्वेश्चन कीजिए जो आपको लगता है कि हो सकता है आपसे, जो आपको लगता है कि हो सकता है, ये किया जा सकता है, इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो किया जा सकता है। और उससे बेनिफिट ये रहेगा कि अगर डेढ़ क्वेश्चन डेढ़ घंटे आप शुरू में फंसेंगे नहीं कहीं और चालीस नंबर का क्वेश्चन कर लेंगे तो ऑलरेडी आप लिस्ट में आ गए, ठीक है, ऑलरेडी चालीस नंबर क्वेश्चन हो गया तो आप लिस्ट के अंदर हैं। उसके बाद आपका क्या है ना कि आपका माइंड जो है बहुत हाई इफिशियंसी के साथ काम करेगा, टेंशन बिल्कुल नहीं रहेगा क्योंकि जो जो आता है वो आप कर चुके हैं, ठीक है। अब वो क्वेश्चन ट्राई कर रहे हैं जो आपको दिक्कत जिसमें है तो वो क्वेश्चन ट्राई कर, तो वो सब बोनस ही जाएगा, ठीक है। कोशिश करना है कि अगले एक घंटे में भी वो जो है बीस पच्चीस नंबर का और उसको निकाल देना है क्वेश्चन। कितना बन गया आंकड़ा, साठ पैंसठ हो गया। लास्ट के आधा घंटा में आप ट्राई कीजिए उन सवालों को जो लग रहा है कि भाई नहीं किए हैं या इस टाइप का, ठीक है। तो वो कुल मिला के आप कोशिश करो कि सत्तर पचहत्तर नंबर का अटेम्प्ट करके आओ, बढ़िया, ठीक है। साठ पैंसठ नंबर आएगा, अच्छा रैंक आ जाएगा आपका, ठीक है। अच्छा, दूसरा नेगेटिव मार्किंग, गेस वर्क मत करो एमसीक्यू में, गेस वर्क बिल्कुल मत करो, क्योंकि गेस वर्क करोगे बहुत ज़्यादा चांस है कि आंसर गलत आएगा। फिजिक्स में गेस वर्क उतना फ्रूटफुल होता नहीं है, हिस्ट्री विस्ट्री में हो जाता होगा, बट फिजिक्स में गेस वर्क उतना यूजफुल नहीं होगा। और अगर टाई वगैरह होगा तो वो नेगेटिव मार्किंग जो है ना वो प्ले करता है इंपॉर्टेंट रोल टाई ब्रेक करने में, तो नेगेटिव मार्किंग कम से कम हो, ठीक है, ये ध्यान रहे आपको, ये ध्यान रहे। और बाकी तो ठीक है, यही है, ठीक है। टेंशन नहीं लेना है, बिल्कुल कूल एंड काम रहिए, दिमाग शांत रखिए और पढ़ाई मत कीजिए अब, डोंट स्टडी एनीथिंग, ठीक है। हाँ, और, और कोई इंटरटेनमेंट भी मत कीजिए, नहीं मूवी देखना वो सब मत करो, ठीक है। So from my side, from your teacher, best of luck for your exam IIT JAM 2023, ठीक है। अगर पेपर आया तो please share with me, okay. Thank you very much and best of luck.